बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का study with Swati YouTube channel पर। दोस्तों, आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे B.Ed 3rd semester के प्रीवियस ईयर के Question Paper की, जो कि आपका एलयू यानी लखनऊ यूनिवर्सिटी से रिलेटेड है। यह आपका पेपर 3 है, निर्देशन एवं परामर्श यानी गाइडेंस एंड Counselling। तो यहाँ पर प्रीवियस ईयर जो आपका 2019-18 था उसके Question Paper को मैंने इस सब्जेक्ट से रिलेटेड प्रोवाइड करा दिया है। ये आपका 2017 का प्रीवियस ईयर का Question Paper है। जैसा कि एलयू की अगर हम बात करें लखनऊ विश्वविद्यालय की, तो आपके एग्ज़ाम की डेट आ चुकी है 5 मार्च से लेकर के 11 मार्च तक के आपके एग्ज़ाम हैं। 3 आपके पेपर हैं। पेपर 1 की बात करें measurement and evaluation in education, paper 2 की बात करें थ्योरेटिकल फाउंडेशन ऑफ करिकुलम, और पेपर 3 गाइडेंस एंड Counselling। तो ये 3 पेपर हैं, तीनों कंपलसरी पेपर हैं और इन तीनों के मैंने सभी ईयर के प्रीवियस ईयर के Question Paper प्रोवाइड करा दिए हैं। एग्ज़ाम पैटर्न की बात करें तो आपका इस बार भी डिस्क्रिप्टिव प्रकार का ही पेपर आएगा और इस बार क्वेश्चन पैटर्न थोड़ा सा चेंज देखने को मिलेगा। इस बार 10 क्वेश्चंस रहेंगे, आपको 5 क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने रहेंगे। ईच क्वेश्चन आपका 16 मार्क्स का रहेगा। तो इन 10 क्वेश्चन में कितने शॉर्ट, शॉर्ट नोट्स टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, कितने यूनिट वाइज चीज़ें रहेंगी, इनको भी हम अपने सोल्यूशन के टाइम डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम प्रीवियस ईयर के पेपर को ज़रूर लगा करके जाएंगे, क्योंकि एग्ज़ाम आपका डिस्क्रिप्टिव प्रकार का ही होगा और पेपर में क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से ही पूछे जाएंगे। तो अगर अभी तक आपने जो है अपने एग्ज़ाम की तैयारी नहीं की है तो प्रीवियस ईयर के Question Paper को लगा लें, वो काफ़ी होगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करेंगे। तो प्रीवियस ईयर में किस तरह से क्वेश्चन आए थे, जैसा कि आपको पता है कि शॉर्ट नोट्स जो आते थे वो कंपलसरी पार्ट के अंतर्गत रहता था। आपके 10 क्वेश्चंस रहते थे पहले की अगर हम बात करें, ठीक, ईच क्वेश्चन आपका 3 मार्क्स का रहता था। तो ये है आपका शॉर्ट नोट्स टाइप का। Give short answers of the following questions. पहला प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न है शॉर्ट नोट्स का, निर्देशन एवं परामर्श में अंतर स्पष्ट कीजिए, यानी differentiate between guidance and Counselling। Next question, question B देख लेते हैं। बी है शैक्षिक एवं व्यावसायिक निर्देशन में संबंध स्पष्ट कीजिए, यानी explain relationship between educational and vocational guidance. Next C number का प्रश्न है, भारतीय विद्यालयों में परामर्श का संप्रत्यय एवं प्रयोजन क्या है। What is the concept and purpose of Counselling in Indian schools. Next question देखते हैं। क्वेश्चन नंबर डी है, एक अच्छे परामर्शदाता का व्यक्तित्व कैसा होना चाहिए। What kind of personality should a good counsellor have. Next question I है, निर्देशनात्मक परामर्श क्या है और उसकी आवश्यकता कब होती है, यानी what is the directive Counselling and when is it needed.
नेक्स्ट एफ नंबर का प्रश्न है, निर्देशन कार्यक्रम के मूल्यांकन के विभिन्न चरण क्या हैं, यानी what are the various steps of evaluating guidance programme. Next G number का प्रश्न है, एक अच्छे संगठित निर्देशन कार्यक्रम की विशेषताएं लिखिए। Write characteristics of a well organised guidance programme. H number का प्रश्न है, निर्देशन में एक अध्यापक की भूमिका का वर्णन कीजिए, यानी explain the role of a teacher in guidance. Next है, परामर्श साक्षात्कार क्यों संगठित किए जाते हैं, what are the counselling interview organised. Next है, निर्देशन में स्थापन सेवाओं की क्या भूमिका है, यानी what what is the role of placement service in guidance. तो दोस्तों ये थे टेन शॉर्ट नोट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, हो सकता है आने वाले एग्जाम में इन्हीं से प्रश्न आए, हो क्या सकता है इन्हीं से ही प्रश्न आएँगे, क्योंकि पेपर डिस्क्रिप्टिव है, तो इनको आप तैयार करते चलिए। अब देख लेते हैं हम यूनिट वाइज चीज़ें। हो सकता है दस प्रश्नों में पाँच प्रश्न यूनिट वाइज टाइप के आ जाएँ, ठीक है, हर एक यूनिट से एक प्रश्न पूछ ले तो आप क्या करेंगे, तो आप इन सबको तैयार करके जाइए, इन्हीं से प्रश्न आएँगे, आप आराम से कर पाएँगे। इन सभी को मैं जल्दी से जल्दी सॉल्व करा दूंगी, ठीक है, आपके एग्ज़ाम से पहले। तो यहाँ पर यूनिट फर्स्ट में आपके दो प्रश्न पूछ लिए जाते थे, आपको चूज़ करके एक लिखना रहता है। इस बार आपको चूज़ करने का काफ़ी मौका मिलेगा। तो क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं, निर्देशन के प्रमुख क्षेत्र क्या हैं, व्यक्तिगत निर्देशन को विस्तार पूर्वक समझाइए, यानी what are the major areas of guidance, explain personal guidance in detail. Next question है, शैक्षिक निर्देशन की प्रकृति एवं कार्यों पर अपने विचार प्रकट कीजिए, यानी state your view on the nature and functions of educational guidance. तो दोस्तों ये था यूनिट फर्स्ट। नेक्स्ट यूनिट देख लेते हैं, यूनिट टू। यूनिट टू का पहला प्रश्न है, वर्तमान शैक्षिक परिस्थितियों के संदर्भ में माध्यमिक विद्यालय निर्देशन कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार कीजिए, यानी prepare an outline for a guidance programme in a secondary school in the light of current trends in education. Next question है, अनुवर्ती सेवा से आप क्या समझते हैं, विद्यालय छोड़ने वाले छात्रों की अनुवर्ती अध्ययन किस प्रकार से किया जा सकता है, यानी what do you mean by follow up services, how can follow up study be done of the students who have left the school. तो ये था यूनिट टू। नेक्स्ट यूनिट की तरफ बढ़ते हैं, यानी यूनिट थ्री की तरफ। यूनिट थ्री का क्वेश्चन नंबर सिक्स है, परामर्श क्या है, परामर्श के विभिन्न सिद्धांतों का वर्णन कीजिए, यानी what is the Counselling, describe various principle of counselling. Question number seven है, साक्षात्कार के प्रत्यय की व्याख्या कीजिए। साक्षात्कार किस प्रकार परामर्श से भिन्न है? Explain the concept of interview, how interview is different from counselling. तो ये था unit three. Next unit, unit four भी हम देख लेते हैं। तो ये है यूनिट फोर का क्वेश्चन नंबर एट। परामर्शदाता एवं परामर्श प्रार्थी के मध्य संबंध की विवेचना कीजिए। निर्देशन एवं परामर्श केंद्रों के क्या उद्देश्य होने चाहिए? Discuss the relationship between counsellor and counsellee. What should be the objectives of guidance and counselling centres. Question number nine भी देख लेते हैं। एक अच्छे परामर्शदाता की विशेषताओं की विस्तार से विवेचना कीजिए। Discuss in detail about characteristics of a good counsellor. तो दोस्तों ये थे यूनिट वाइज चीज़ें। इस तरह से आपके इस बार भी दस प्रश्नों में पाँच प्रश्न यूनिट वाइज पूछे जा सकते हैं। बस हो सकता है सीधे सीधे प्रश्न दे दें कि आप चूज़ करके करिए, शॉर्ट नोट्स टाइप में दे दें। मान लीजिए दस प्रश्नों में आपका ए बी करके दे दे शॉर्ट नोट्स लिखने को, ठीक है, जैसा कि यूनिट वाइज चीज़ों में पूछ लिया जाता है। तो बिल्कुल आप प्रीवियस ईयर के Question Paper को लगाना ना भूलिए। जितनी हेल्प हो सकेगी आपके एग्ज़ाम से पहले मैं कर दूंगी आपकी। उम्मीद और आशा है आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आया हो। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.